जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Avatar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण। आज के वीडियो में बात करेंगे UPSSSC-PET 2022 MOCK TEST आज का 5 है और इससे पहले के MOCK TEST हम अपलोड कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो मित्रों, अगर आप UPSSSC-PET exam 2022 की तैयारी करते हैं उसके लिए ये MOCK TEST बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी लोग इस MOCK TEST को हल जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताइएगा। तो आइए मित्रों, शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से किस वेद में जादू, चमत्कार तथा मंत्र दिए गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। वेदों की बात करें तो कुल 4 वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। किस वेद में जादू, चमत्कार तथा मंत्र दिए गए हैं? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी, अथर्ववेद में, ठीक है। अथर्ववेद में आपके जादू, चमत्कार तथा मंत्रों के बारे में बताया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला ऑप्शन है, निम्न में से किस विभाग का गठन फिरोज शाह तुगलक ने किया था? सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे आंसर। किस विभाग का गठन फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया था? राइट आंसर है दीवाने कोही। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर है दीवाने कोही, ठीक है। ये विभाग था और इस विभाग का गठन फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया था। अगला ऑप्शन है, अलाई दरवाज़ा किसने बनवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलाई का दरवाज़ा, जो अलाई का दरवाज़ा मित्रों यहाँ से क्वेश्चन कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है, तो किसके द्वारा बनवाया गया था अलाई दरवाज़ा? अलाई दरवाजे की बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा अलाई दरवाज़ा को बनवाया गया था। आपने याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला ऑप्शन है, सिंधु घाटी सभ्यता में धौलावीरा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? सिंधु घाटी सभ्यता में एक धौलावीरा नामक का स्थान था, तो वह स्थान किसके लिए प्रसिद्ध है? चट्टान से निर्मित स्थापत्य, बंदरगाह, जल संरक्षण या फिर मिट्टी के पात्र, ठीक है। धौलावीरा जो संबंधित था मित्रों वह जल संरक्षण से संबंधित था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जल संरक्षण के संबंध में वह प्रसिद्ध था। अगला ऑप्शन है, तराई का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तराई का द्वितीय युद्ध और फर्स्ट युद्ध की अगर बात करें तो पहला युद्ध हुआ था तराई का उन्नीस सॉरी ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है। पहला युद्ध 1191 में और दूसरा, ठीक है, दूसरा हुआ था 1192 में। राइट आंसर हो जाएगा इसका option number B. Most important point है, कई बार इस प्रश्न को एग्जाम में भी पूछा गया है। अगला ऑप्शन है, झांसी रेजिमेंट का गठन किसने किया था? झांसी रेजिमेंट का गठन किसने किया था? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके UPSSSC-PET exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, सभी के लिए, और सभी वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। झांसी रेजिमेंट की अगर बात करें तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा झांसी रेजिमेंट की स्थापना, इसका गठन किया गया था, आपने याद रखना है।
अगला ऑप्शन है निम्न का मिलान कीजिए। यहाँ पर मिलान करने को बताया गया है कि यहाँ पर मिलान करना है, कौन सा विकल्प सही होगा सभी लोग बताएंगे। और यहाँ पर आपके ऑप्शन दे रखे हैं, आप लोगों को सभी को बताना है कि कौन सा मिलान है यहाँ पर। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं मित्रों इंडियन नेशनल आर्मी। तो इंडियन नेशनल आर्मी की जो स्थापना थी वह किसके द्वारा की गई थी? यहाँ पर ए का जो आंसर हो जाएगा मित्रों ऑप्शन नंबर ए का राइट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई। गदर पार्टी की अगर स्थापना की बात करें तो गदर पार्टी की जो स्थापना थी वह किसके द्वारा? लाला हरदयाल के द्वारा की गई थी। ठीक है, मित्र मेला किसके द्वारा लगाया गया था? मित्र मेला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। तो मित्र मेले की अगर बात करें तो ये किसके द्वारा? ठीक है, मित्र मेला वी डी सावरकर। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। ठीक है, किसके द्वारा? वी डी सावरकर। अगला ऑप्शन है होम रूल लीग, तो किसके द्वारा? एनी बेसेंट। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है सभी लोगों के लिए, और सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे वीडियो को। अगला ऑप्शन है निम्न में से चटगांव शस्त्रागार कांड से कौन सा नहीं जोड़ा है? यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है चटगांव शस्त्रागार कांड से कौन सा जोड़ा सम्मिलित या मैच नहीं खाता है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों option number D Lala Lajpat Rai. Right answer है लाला लाजपत राय। अगला प्रश्न है प्रथम सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना था? तो किस भारतीय आंदोलन या राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना था? तो कब बना था मित्रों? यह बना था स्वदेशी आंदोलन में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। स्वदेशी आंदोलन के दौरान लोगों ने वंदे मातरम का अधिक मात्रा में प्रयोग किया था। अगला ऑप्शन है किस सत्र में सरोजिनी नायडू भारत राष्ट्रीय भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी? सरोजिनी नायडू की अगर बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहला पहली महिला जो अध्यक्ष बनी थी ये बनी थी मित्रों 1925 में कानपुर के एक अधिवेशन में। ठीक है, सरोजिनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? सही आंसर सभी लोग कमेंट करेंगे। और किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर आपका सरदार सरोवर बांध है। और राज्य कौन सा है? गुजरात में। ठीक है, गुजरात में सरदार सरोवर नदी, नर्मदा नदी पर, ठीक है, सरदार सरोवर बांध स्थित है। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पर बताना है कि कौन सा युग्म या कौन सा जोड़ा है मित्रों वह गलत है।
गलत हमको बताना है कि कौन सा गलत हो जाएगा। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, जीरो रेखांश भूमध्य रेखा। ठीक है, जीरो रेखांश भूमध्य रेखा ये हमारा गलत हो जाएगा। अगला ऑप्शन है, भारत के उत्तरी मैदान जलोढ़ मिट्टी से बने हैं, वे किन तीन नदियों द्वारा निपेक्षित मिट्टी से बने हैं? ठीक है, तो वे किन तीन नदियों द्वारा निपेक्षित मिट्टी से बने हैं, आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। तो तीन नदियां हो जाएंगी सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की चट्टानें कभी आग्नेय या अवसाद अवसादी थी, लेकिन भूपर्टी के भीतर तीव्र गर्मी और या दबाव के कारण रूपांतरित हो गई? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा जल्दी से। ठीक है, तो बेसाल्ट, क्वार्टरजाइट, बलुआ पत्थर या फिर ग्रेनाइट। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्वार्टरजाइट राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला ऑप्शन है, कौन सही सुमेल नहीं है। यहाँ पर हमको बताना है कि कौन सा सुमेल सही नहीं है। ठीक है, हमको यहाँ पर गलत ढूंढना है कि कौन सा गलत हो जाएगा। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे एशिया महाद्वीप कहाँ पर स्थित है, माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट में है। यूरोप, यूरोप में क्या है, माउंट ब्लॉक। उत्तरी अमेरिका में माउंट मैकिनले और दक्षिणी अमेरिका, अमेरिका में क्या है, एकांकोगुआ। ठीक है, हमारा जो गलत हो जाएगा मित्रों भाई क्या हो जाएगा, यूरोप। ऑप्शन नंबर बी इसे हमारा सही हो जाएगा। यही हमारा कैसा है मित्रों, सुमेल नहीं है, मैच नहीं खाता है। अगला ऑप्शन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सबसे अधिक रोजगार के अवसर में वृद्धि की आशा की गई थी, कृषि में, निर्माण कार्य में, परिवहन तथा संचार में या फिर विनिर्माण में। तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के योजना में रोजगार के अवसर में किस क्षेत्र में सबसे अधिक वृद्धि की आशा की गई थी? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, निर्माण कार्यों में। ठीक है, निर्माण कार्यों में सबसे अधिक रोजगार के अवसर की आशा की गई थी। अगला ऑप्शन है, भारतीय बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? आरटीजीएस के पूर्ण रूप की या इसके फुल फॉर्म की बात करते हैं, इसका फुल फॉर्म हो जाता है real time gross settlement. Option number C इसका राइट आंसर है, real time gross settlement, option number C. Question number सत्रह का जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं वो अपने स्थान पर सभी लोग सही हो जाएंगे। अगला ऑप्शन है, सरकारी बैंकों में अनजर्क संपत्तियों पर विस्तृत रिपोर्ट देने के लिए किस समिति की नियुक्ति की गई? आप सभी लोग बताएंगे, सरकारी बैंकों में अनजर्क संपत्तियों यानी एनपीए पर विस्तृत रिपोर्ट देने के लिए किस समिति की नियुक्ति की गई है? आप सभी बताएंगे।
राइट आंसर है इसका पन्नीर सेल्वम सम्मित, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, पन्नीर सेल्वम सम्मित की नियुक्ति की गई है। अगला ऑप्शन है, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किया जाता है। केंद्रों सॉरी केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किया जाता है वित्त मंत्रालय की सिफारिश पर, वित्त आयोग की सिफारिश पर, रिजर्व बैंक की सिफारिश पर या फिर नाबार्ड की सिफारिश पर। राइट आंसर हो जाएगा इसका वित्त आयोग की सिफारिश पर, ऑप्शन नंबर बी। जो लोग क्वेश्चन नंबर 19 के ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं वह सभी लोग एकदम राइट हो जाएंगे। और जिन लोगों ने वीडियो को भी शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। अगला ऑप्शन है, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया? किस पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर देंगे, ठीक है। ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया था तो किस वर्ष? क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है तीसरी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है, तीसरी पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया था। अगला ऑप्शन है, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में कुल कितने न्यायाधीश हैं? तो वर्तमान में अगर बात करें, प्रेजेंट टाइम में अगर हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? राइट आंसर आ जाएगा 34, ठीक है, 34 ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। वर्तमान समय में सर्वोच्च न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या 34 है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है? संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा इसका राज्यसभा के, सॉरी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौवन, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ चौवन जो है मित्रों वह किससे संबंधित है? वह राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है। अनुच्छेद एक सौ चौवन आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, लोकसभा के सदस्य और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? सदन के दोनों बैठ-, बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? राइट आंसर करेंगे सभी लोग और राइट आंसर हो जाएगा राज्य राज्यसभा के उपसभापति, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, राज्यसभा के उपसभापति। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा? सर्वोच्च न्यायालय कैसा होगा मित्रों? एक अभिलेख न्यायालय होगा। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर छापिएगा। और जिन लोगों ने क्लास को शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग क्लास को शेयर कर दें, लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के माध्यम से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद एक सौ उनतीस में। किसमें कहा गया है मित्रों? सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा, यह अनुच्छेद एक सौ उनतीस में कहा गया है। अगला ऑप्शन है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा? त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था? आप सभी बताएंगे। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था? राइट आंसर हो जाएगा Balwant Rai Mehta committee, option number A इसका राइट आंसर है। बलवंत राय मेहता कमेटी ने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार रखा था। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में से कौन से रोग जल संक्रमण है? आप सभी लोग बताएंगे कि कौन से जो रोग हैं यहाँ पर रोग दे रखे गए हैं और कौन सा रोग जो मित्रों जल के संक्रमण से फैलता है। तो आपका टाइफाइड, हैजा, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस और हेपेटाइटिस। यहाँ पर आपके कूट दे रखे हैं, आपको कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर बता जो आपके रोग दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा जो सी सही हो जाएगा, ठीक है, वन थ्री और फोर। कैसा मित्रों? वन थ्री फोर हमारा सही हो जाएगा। ये जल संक्रमण आपका टाइफाइड जल संक्रमण है, फिर आपका हैजा ये भी जल संक्रमण है, और हेपेटाइटिस कैसा मित्रों जल संक्रमण रोग है। अगला ऑप्शन है, सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे। माप इकाइयों की सीजीएस प्रणाली की निम्नलिखित में से क्या परिभाषा है? ठीक है, सीजीएस प्रणाली की निम्नलिखित में से क्या परिभाषा है? राइट आंसर है centimetre gram second, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड इसकी परिभाषा है। अगला ऑप्शन है किस फ्रांसीसी रसायनज्ञ ने 1806 में अपने प्रयोग का सारांश प्रस्तुत किया और सिद्ध किया कि यौगिक के स्रोत की परवाह किए बिना रासायनिक यौगिक में तत्वों का द्रव्यमान उत्पन्न अनुपात हमेशा समान होता है। तत्वों का द्रव्यमान अनुपात हमेशा समान होता है। तो किस वैज्ञानिक ने 1806 में किया था? किस वैज्ञानिक ने 1806 में यह सिद्ध किया था? राइट आंसर हो जाएगा इसका जो जोसेफ प्राउ प्राउसेट, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, जोसेफ प्राउसेट राइट आंसर है। अगला ऑप्शन है संतरे में बहुयाता बहु बहु आयात में होता है। आप सभी लोग बताएंगे संतरे में बहुतायत होता है, तो बहु बहुत अधिक मात्रा में संतरे में क्या पाया जाता है? विटामिन बी, सी, ए या फिर इनमें से कोई नहीं। संतरे में अगर बात करें अधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी सबसे अधिक जो पाया जाता है वह किसमें पाया जाता है? आंवले में। सबसे अधिक मात्रा में आंवले में विटामिन पाया जाता है। अगला ऑप्शन है वायुदाब का मान सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? वायुदाब की अगर बात करें, वायुदाब का जो मान होता है वह सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? सबसे ज़्यादा होता है मित्रों समुद्र तल पर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। समुद्र तल पर वायुदाब का मान सबसे ज़्यादा होता है।
अगला ऑप्शन है, उच्चतम न्यायालय ने हाल ही में भारत के किस भगोड़े कार, कारोबारी को न्यायालय में जानकारी छिपाने से जुड़े 2017 के आवागमन मामले में चार माह की जेल की सजा सुनाई है? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो किसको सुनाई है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा option number B, Vijay Mallya को सजा सुनाई गई है। अगला ऑप्शन है, वह कौन सा देश है जिसने देश की आम जनता ने बेहाल आर्थिक व्यवस्था से परेशान होकर राष्ट्रपति भवन पर कब्जा कर लिया और राष्ट्रपति को तत्काल देश छोड़कर भागना पड़ा? तो किस देश में हुआ है? हाल ही में हुआ श्रीलंका के देश में, ठीक है। श्रीलंका में हाल ही में राष्ट्रपति ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अगला ऑप्शन है, दिसंबर 2022 में होने वाली जी ट्वेंटी बैठक की अध्यक्षता भारत करेगा, इसलिए केंद्र सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग के किस पूर्व सीईओ को जी ट्वेंटी के लिए भारत का नया शेरपा चुना गया है? तो जी ट्वेंटी के लिए भारत के नए शेर शेरपा के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है option number A, Amitabh Kant को नए शेरपा के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला ऑप्शन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिवस से संबंधित एक क्लास हम अपलोड कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने वो क्लास नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। वहां पर हमने जनवरी से, ठीक है, जनवरी से दिसंबर तक सारे दिवस कंप्लीट किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप उस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस की बात करें तो कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को, ठीक है, 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। भारत में एकमात्र राज्य कौन सा है जहां सर्वाधिक 13 एक्सप्रेस है? तो भारत का एकमात्र राज्य है तो वह राज्य कौन सा हो जाता है? उत्तर प्रदेश, ठीक है। उत्तर प्रदेश में 13 एक्सप्रेस वे हैं, 13 एक्सप्रेस वे है और उत्तर प्रदेश को एक्सप्रेस वे के नाम से भी जाना जाता है। जनसंख्या में अगर भारत में जनसंख्या, जनसंख्या पे अगर बात करें तो जनसंख्या में भारत का फर्स्ट नंबर पर स्थान है और क्षेत्रफल में भारत का चौथे नंबर पर स्थान आता है। आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक दुनिया का कौन सा देश वर्षा वर्ष 2023 में चीन को पीछे छोड़ देगा और सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा? वर्तमान समय में 2022 में, ठीक है, 2022 में बात करें तो चीन जो है मित्रों, चीन दुनिया में नंबर वन जनसंख्या में है, लेकिन एक अनुमान के साथ कहा गया है कि 2023 तक 2023 तक भारत नंबर वन, ठीक है, भारत जनसंख्या वृद्धि के मामले में नंबर वन पर आ जाएगा, एक अनुमान के तहत ये कहा गया है। अगला ऑप्शन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार में 7 जुलाई 2022 को शामिल होने वाला पहला भारतीय कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप लोग सभी लोग वीडियो को शेयर कर देंगे जल्दी से।
राइट आंसर हो जाएगा इसका Geeta Gopinath, option number A इसका राइट आंसर है गीता गोपीनाथ। अगला ऑप्शन है, मिशन कुशल कर्मी योजना को 6 जुलाई 2022 को किस राज्य में लॉन्च किया गया? मिशन कुशल कर्मी योजना को 6 जुलाई 2022 को किस राज्य में लागू किया गया है? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कब लागू किया। योजना का नाम है मिशन कुशल कर्मी योजना और 6 जुलाई 2022 को किस राज्य में इसको लॉन्च किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली में इस योजना को लॉन्च किया गया है। अगला ऑप्शन है विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन। विश्व शांति फोरम, ठीक है, आप सभी लोग बताएंगे कि विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन क्या है, आयोजन किस देश में किया गया, सॉरी इसका आयोजन किस देश में किया गया है। तो इसकी देश की बात करें तो इसका चीन देश में आयोजन किया गया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको स्टार बना के नोट करेंगे। अगला ऑप्शन है भारत के किस लेफ्टिनेंट जनरल को दक्षिण सूडान में यूएनए मिशन का नया सैन्य कमांडर नियुक्त किया गया है? दक्षिण सूडान में यूएनए मिशन का नया सैन्य कमांडर किसको नियुक्त किया गया है और भारत के हैं मित्रों, इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा आपके एग्जाम के लिए, स्टार बना लीजिएगा। तो किसको नियुक्त किया गया है? राइट आंसर आ जाएगा इसका मित्रों, यहाँ पर एक प्रश्न छूटा छूटा है, आप कर लीजिए यहाँ पर मोहन सुब्रमण्यम, ठीक है, मोहन, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और एक एग्जाम में आपके क्वेश्चन यहाँ से छपेगा। तो मोहन सुब्रमण्यम मित्रों, इनको नया कमांडर युक्त नियुक्त किया गया है, ऑप्शन नंबर डी है। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित प्रसिद्ध हस्तियों में किसकी आत्मकथा the road ahead है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आत्मकथा है the road ahead, ठीक है, तो सभी लोग इसका आंसर कमेंट करेंगे। राइट आंसर का बिल गेट्स, किसकी कथा है मित्रों? बिल गेट्स की आत्मकथा है। अगला ऑप्शन है निम्न भारतीय राज्यों में कौन पाकिस्तान से अपनी सीमा नहीं बनाता? तो यहाँ पर भारत के कुछ राज्य दे रखे हैं और आपसे पूछा गया है कि भारत से कौन सा राज्य सीमा नहीं बनाता है। तो भारत से कौन सा राज्य सीमा नहीं बनाता है, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप देंगे। तो पंजाब जो है मित्रों, पंजाब तो यहाँ पर सीमा बनाता है भारत से, पंजाब भी बनाता है, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान भी बनाता है। एक यहाँ पर ऑप्शन जो होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है, सॉरी सभी, यहाँ पे आप लगे सभी क्या बनाते हैं मित्रों, राइट आंसर रहेगा आपसे आपका ऑप्शन नंबर ए, सभी राज्य सीमा बनाते हैं। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, सभी राज्य क्या करते हैं, सीमा बनाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका जो ई हमने ऑप्शन दिया है और यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में कौन से क्षेत्र में कालिदास सम्मान प्रदान नहीं किया जाता है? कालिदास सम्मान प्रदान नहीं किया जाता है और किस क्षेत्र में यह प्रदान नहीं किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों, किस क्षेत्र में इसको प्रदान नहीं किया जाता है? कठपुतली के खेल में इसको सम्मान ये प्रदान नहीं किया जाता है। बाकी आपका शास्त्रीय नृत्य, प्लास्टिक कला और शास्त्रीय संगीत में इसको प्रदान किया जाता है।
ओणम किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का सांस्कृतिक उत्सव है? ओणम की बात करें तो ओणम किस देश का या किस केंद्र शासित प्रदेश का सांस्कृतिक उत्सव है? राइट आंसर करेंगे सभी लोग, सही आंसर है केरल का मित्रों हो जाएगा आपका ओणम। अगला ऑप्शन है उत्तर प्रदेश का शहर अयोध्या किस नदी के तट पर है? सभी लोगों के लिए पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नदियों के किनारे बसे शहर की हम वीडियो अपलोड कर चुके हैं। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पर देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए यानी UPSSSC-PET 2022 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी लोग वीडियो को देखिएगा और उस वीडियो में करीब हमने 40 प्लस क्वेश्चन कवर किए हैं, 40 प्लस क्वेश्चन कवर किए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। उत्तर प्रदेश का शहर अयोध्या किस नदी के तट पर बसा है? तो सरयू नदी के तट पर। ठीक है, उत्तर प्रदेश का जो शहर है अयोध्या, ये सरयू नदी के तट पर बसा है। कमेंट बॉक्स में बताइए जो आपका लखनऊ है, लखनऊ किस नदी के तट पर बसा है? आप सभी लोग बताएंगे। ई एम सुब्रमण्यम संगीत वाद्य यंत्र से जुड़ी एक प्रसिद्ध हस्ती थे, तो वह किस यंत्र से जुड़े प्रसिद्ध हस्ती थी? राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों घातम। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, घातम से जुड़े हुए थे वह। अगला ऑप्शन है हॉकी के मैदान का आयाम यानी लंबाई चौड़ाई कितना होता है? हॉकी के मैदान का जो आयाम होता है यानी लंबाई चौड़ाई होती है तो वह कितनी होती है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इक्यानवे पॉइंट चार मीटर और गुणे हो गए हो जाएगा आपका 55 मीटर। और ये किसकी होती है? हॉकी के मैदान की लंबाई चौड़ाई। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में कौन सा नृत्य मंदिरों को समर्पित किया जाता है और पहले सादिर के रूप में जाना जाता था? तो कौन सा नृत्य है जो मंदिरों को समर्पित है, पहले इसको सादिर के रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर है भारतनाट्यम। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भारतनाट्यम। अगला ऑप्शन है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस की अगर हम बात करें, हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। कब? 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हैं। अगला ऑप्शन है भारत में जनगणना विधिवत रूप से कब प्रारंभ हुई थी? तो जनगणना की बात करें भारत में 1881 में विधिवत रूप से जो हुई थी प्रारंभ हुई थी और लॉर्ड मेयो के शासनकाल में, किसके? लॉर्ड मेयो के शासनकाल में जनगणना विधिवत रूप से प्रारंभ हो गई थी, आपने याद रखना है। तो ये थे मित्रों आपके most important question UPSSSC-PET 2022 का MOCK TEST जो था मित्रों, जो MOCK TEST था आज का MOCK TEST 5 था। सभी लोग अगर आप लोगों ने MOCK TEST 1 2 3 4 नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आप जाकर देख, देख लीजिए जा करके, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होंगे। कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।